राम राम, सत श्री अकाल सभी भाइयों को। सभी भाइयों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। जो भाई नए जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को फॉलो करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। आज की वीडियो में आप सब भाइयों को बताएंगे भाई दूध बढ़ाने वाले जो फार्मूले हैं, तीन चार फार्मूले की वीडियो है लगातार डालेंगे भाई। आज एक फार्मूले की वीडियो डाल रहे हैं और उसके बाद लगातार दूसरे, तीसरे, चौथे फार्मूले की वीडियो आप सब भाइयों को दिखाते रहेंगे। तो सबसे पहले भाई जो अपना पशु है वो बिल्कुल स्वस्थ होना चाहिए, खाता पीता अच्छा हो भाई और कोई पशु के अंदर दिक्कत नहीं है। कई बार ताज़ा पशु भी आते हैं जो भी उनमें बुखार बन जाता है या कैल्शियम कम हो जाता है, लीवर में दिक्कत आ जाती है, पशु खाना खाना पीना जो वो छोड़ देता है। तो पशु स्वस्थ होना चाहिए, उस पर आप ये फार्मूले यूज़ कर सकते हो भाई। अगर पशु के अंदर दिक्कत है तो उस टाइम भाई ये फार्मूला कोई काम नहीं करता, तो उस टाइम देने का कोई फ़ायदा नहीं है। वैसे तो पहले भी वीडियो डाल रखी है भाई, आज आपको बताएंगे गुड़ तेल के बारे में। गुड़ तेल का जो फार्मूला है किस तरीके से तैयार करना है भाई। और जिस पशु को भाई तेल सूट नहीं करता तो उसको मत दें भाई, एक दिन दे के देख लें। अगर पशु बैक मार गया, दूध ज़्यादा कम कर गया तो भाई उसी टाइम उसका बंद कर दें। और जिस पशु पे भी ये फार्मूला अच्छा लगे, दूध बढ़ने लगे, तो ये भी दो से तीन किलो या इससे ऊपर भी दूध बढ़ा देता है आराम से। और बहुत सारे पशुओं का देखा भाई बहुत फिट बैठता है फार्मूला और बढ़िया दूध तैयार हो जाता है उनमें। और उसके बाद फिर डालेंगे मेथी के बारे में आप सब भाइयों को बताएंगे। और दो तीन फार्मूले हैं वो सभी भाइयों के साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा भाई शेयर ज़रूर करना ताकि हर किसान तक, पशुपालक तक ये पहुंच सके। तो भाई सबसे पहले गुड़ लेना है। गुड़ भाई अच्छी क्वालिटी का लेना है तभी रिज़ल्ट मिलेगा। हल्की क्वालिटी का गुड़ जो हम लेते हैं उसमें रिज़ल्ट बहुत कम होता है। गुड़ और जो तेल है भाई वो अच्छी क्वालिटी का ही होना चाहिए, तब जाके रिज़ल्ट मिलता है। और ये गुड़ है जो भाई मैंने पुराना गुड़ मंगवाया था, ये देख सकते हो ब्लैक रंग का है, ज़्यादा लाली पे नहीं है। और ये अंदाजे के साथ ही वीडियो बनाने के लिए ही अपन जो ये डाल रखा है गुड़ भाई। वैसे अपने जो पशु हैं वो गब्बन हो गए तो उनको अपन गुड़ और तेल नहीं देते भाई। जब भी पशु गाभण हो जावे अपन गुड़ नहीं देते उसको। अगर अकेला तेल देना हो तो उसको तेल को अपना इसमें गर्म करके और ठंडा करके दे सकते हैं।
और ये अंदाजे के साथ भाई पौना किलो, एक किलो के लगभग गुड़ होगा। और इसमें जो पानी डालना है भाई, ज़्यादा पानी मत डालें, बहुत सारे भाई ज़्यादा पानी डाल देते हैं भाई, ज़्यादा पतला हो जाता है। तो इसमें देख सकते हो ये अपना जो गुड़ था वो नीचे बैठ गया भाई, और पानी इतना इस अंदाजे के हिसाब से पानी डाल दिया ताकि ज़्यादा पतला ना हो भाई। अगर जैसे नलकी वगैरह देनी है तो नलकी के साथ भी आप इसको तैयार करके पशु को दे सकते हैं भाई, और नहीं तो फीड वगैरह में भी अच्छे तरीके से बहुत सारे पशु खा लेते हैं भाई। तो अगर नलकी वगैरह देनी है थोड़ा इसको भाई गाढ़ापन सा रखें, ज़्यादा पतला ना करें। और इसके अंदर पानी डालकर भाई जो अपना गैस है या चूल्हे पे आप इसको बना सकते हो। तो इसको एक बारी फुल आंच पे है जो अपना इसको उबालने में अच्छी तरीके से, ये आप देख सकते हो। अब ये उबल गया भाई अच्छे तरीके से, बिल्कुल इसको उबाल लिया। गुड़ वगैरह था जो भाई वो अपना इसके अंदर गुड़ मिल गया। और इसके बाद आप इसके अंदर भाई सरसों का तेल डाल सकते हो। बहुत सारे भाइयों के कमेंट आते हैं कितनी मात्रा में देना चाहिए। आप भाई 100 ग्राम से स्टार्टिंग करके देख लो सरसों का तेल एक भैंस को आधी किलो गुड़ या पौने किलो गुड़ उसको दे सकते हो। बाकी जैसे जैसे पशु की क्वालिटी है उस हिसाब से आप उसको दे सकते हो भाई। अच्छे दूध वाली भैंसें हैं उनको और ज़्यादा देना पड़ेगा, कम दूध वाली भैंसें उनको कम दे दो भाई, उसी हिसाब से आप दे सकते हो। तो उसके बाद भाई जो अपना तेल डाल दिया, तेल में जो अपन आँच कर दी वो भाई बिल्कुल मध्यम आँच कर दी। मध्यम आँच पे पकेगा तेल भाई तो बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। तो कई बार इसको तेज़ आँच पर गर्म करके इसको भाई जला लेते हैं तो उससे ज़्यादा जो है रिज़ल्ट नहीं मिल पाता। तो इसको धीरे आँच पे भाई धीमे धीमे आँच पे बिल्कुल उबाल लें भाई, और उसी हिसाब से अपना वो कर लें जिस हिसाब से अगर नाल देनी है गाढ़ापन इसके अंदर आ जाएगा भाई। जितना भी गाढ़ापन करना है उतना आप कर सकते हो उसके अंदर। अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा लगे तो उसके अंदर पानी और एक्स्ट्रा थोड़ा मोटा और डाल सकते हो। तो ये फार्मूला तैयार हो गया भाई। ये शाम को देंगे भैंसों को पानी पिलाने के बाद भाई ये फार्मूला देंगे, उसके बाद भैंसों को पानी नहीं पिलाएंगे। और जो भाई फीड में देना चाहते हैं, फीड में आप जो मैं तरीका बता रहा हूँ इस तरीके से आप दवाई भी दे सकते हो और भैंसों को घी भी दे सकते हो, अपना गुड़ तेल भी दे सकते हो। जैसे जो खल थी अपनी बिनौले की भी गर्म पानी में भिगो ले, साथ के साथ भीग जाती है पाँच दस मिनट के अंदर। और उसके बाद इसका जो पानी है वो पानी निचोड़ लें में सारा, ये आप देख सकते हो जैसे भाई ये निचोड़ रहा पानी। और पानी निचोड़ के उसके अंदर अपन जो अपना गुड़ और तेल का जो फार्मूला है भाई उसके अंदर मिक्स करके, क्योंकि इसके अंदर से पानी निकल जाएगा भाई, पानी के साथ दे है जो तेल देना अच्छा नहीं होता, ना घी देना अच्छा होता है। तो इसलिए भैंसों को पानी पानी पिलाने के बाद भाई शाम को रात को सोते समय आप इसको दे सकते हो। तो इसके अंदर आप मिक्स करके भाई अगर दवाई भी देनी है इसके अंदर आप दवाई भी दे सकते हो और गुड़ तेल भी दे सकते हो। तो चलो जी करते हैं वीडियो समाप्त। लास्ट तक वीडियो देखने के लिए सभी भाइयों का धन्यवाद। सभी भाइयों को राम राम। वीडियो अच्छे लगे तो शेयर ज़रूर करें सभी भाई।